स्टूडेंट, आज हम अक्सिसाइज 1.1 के question number 21 से स्टार्ट करेंगे तो question number 21 है x plus 1 square over x square minus 1 minus x square plus 1 over x square plus 1 तो सबसे पहले आप देखें x plus 1 इसको फार्मूले के तहत हम x plus 1 into x plus 1 लिखते हैं यह अगर इनको multiply करें तो x plus 1 यह square बन जाएगा over x square minus 1 इसको हम लिख सकते हैं x plus 1 into x minus 1 अगर इनको multiply करें यह formula के मताबक तो यह x square minus 1 बनेगा और minus x square plus 1 over x square plus 1 यह इसको अभी ऐसे लिखेंगे आप देखें के x plus 1 और यहाँ पे x plus 1 into x x plus 1 over x plus 1 into x minus 1 तो इसमें जो x plus 1 यह x plus 1 यह इसकी cutting हो जाएगी बाकी x plus 1 over x minus 1 यह बाकी बचेगा और आप देखें के x square plus 1 over x square plus 1 यह इनके आपस में cutting हो जाएगी तो यह एक बाकी बचेगा सीफर नहीं लिखेंगे बलके इसकी बाया एक लिखेंगे 1 remaining तो इस तरह इसको हम LCM ले लेंगे x minus 1 और यहाँ पर नीचे समय लेकर बटा एक है इसको एक ऐसे ही समय लेकर तो इसका LCM आजेगा x minus 1 तो x minus 1 यह x minus 1 से यह खत्म हो जाएगा बाकी value इसकी बच गई उपर वाली x plus 1 यह वाली value बाकी आ जाएगी minus यह वाला आ गया और आप देखें यहाँ पर 1 है तो LCM था x minus 1 तो इस x minus 1 को 1 से multiply करें तो यह वैसी x minus 1 की value आ जाएगी और यह वाला minus की अलामत वैसे लिखते हैंगे तो इसको solve करते हैं x plus 1 यह minus x minus multiply by minus से plus हो जाएगा plus 1 तो x minus x यह cancel हो जाएगा आपस में यह positive यह negative यानि कि आपस में यह cancel हो जाएगी values 1 plus 1 plus 1 यह 2 over x minus 1 यह value उसका answer आ जाएगा ठीक है अब question number 22 की तरफ हम चलते हैं तो question number 22 है 5 x over x minus 9 plus x square minus 2 x plus 1 over x square minus 12 x plus 27 minus 6 x 6 x over x minus 3 जाएगा जाएगा चलते हैं यह पना जाएगा इसको solve करते हैं तो सबसे पहले 5 x over x minus 9 एकस एकस स्केयर माइनस तू एकस फ्लस वन ओवर एकस के साब से पहले हम इसके फैक्टर बना लेंगे जो यह वालीव वैलीव इसके फैक्टर बना लेंगे इसमें आप देखेंगे यह दिखाएंगे एकस के माइनस 12 एकस फ्लस 27 तो इसके हम पहले फैक्टर बनाएंगे जाने के तजिजी जिसको कहते हैं तो इसको हम अगर 27 के वो टेबल लें तो इसमें 3 और 9 का जो टेबल है वो इसमें यह टेबल के इसाब से यह फैक्टर बनेंगे माइनस 9 और माइनस 3 अगर हम इनको मल्टिप्लाय करें माइनस 9 को माइनस 3 से तो यह 27 प्लस में बनेगा अगर माइनस 9 और माइनस 3 को हम आड करें तो यह माइनस 12 बनेगा तो इससाब यह हमारी यह वैलियू के बिल्कुल n मताबक बनता है तो यह वाली वैलियू अभी खिलाल बैसे लिखेंगे माइनस 6 x माइनस over x माइनस 3 5 x over x minus 9 plus x square minus 2x plus 1 अब इस में से x minus 9 में से 9x में से x common ले लेंगे x minus 9 ये value आजागी x square में से x आजाएगा minus 9 का वैसे का वैसे आजाएगा x cancel हो जाएगा x के साथ और minus 3x plus 27 में से minus 3 common ले लेंगे 3 3 और x यहाँ पर आजाएगा minus 3 का table 27 तक तो ये 9 x minus 9 ये बराबर आगी values अब minus 6 x over x minus 3 अब फर्दर हल करते हैं इसको 5x over x minus 9 plus x square minus 2x plus 1 अब इसको हल करते हैं x minus 9 into x minus 3 x minus 9 into x minus 3 minus 6 x over x minus 3 तो ये आप देखें के 5x into आप देखें के नीचे वाली values आगे हैं x minus 9 x minus 9 x minus 3 और x minus 3 ये नीचे वाली values हैं तो इसमें से हम इनका LCM ले ले लेंगे साबसे पहले तो common ये x minus 9 है और इदर x minus 3 है तो x minus 9 और x minus 3 ये common आजाएगा तो आप देखें के x minus 9 x minus 9 से खत्म हो गया बाकी x minus 3 बचा तो 5x into x minus 3 ये वाली value आगे ये वाली यहां पर प्लस इस तरह x minus 9 x minus 3 ये दोनों आपस में cancel हो जाएगे और ये वाली value सेम आजाएगी x square minus 2 x plus 1 minus 30 ये x minus 3 ये खत्म हो गया और बाकी x minus 9 आगे तो 6x into x minus 9 into ये आगे अब इसको फुर्दर हाल करते हैं 5x square ये इसको multiply करने 5x into x ये 5x square हो गया और 5 into 3 ये minus की यहां पर अलामत है 5 को 3 से multiply करना है 15 5 into 3 15 x ये वाली इसकी value plus x square minus 2x plus 1 और minus इसको multiply करेंगे 6x into x 6x square और minus into minus ये प्लस हो गया 6 into 9 ये 54 और x ये वाले इसके x के साथ आगे ओवर और x minus 9 into x minus 3 ये वाली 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 आप इसको हल करते हैं 5x square है ये यह x square है यह 6x square हो गया यह 6x square यह plus का है और यह 6x square यह minus का है तो यह आपस में यह cancel हो जाएंगे यानि x square की value खत्म हो जाएगी अब जो simple x है उसमें minus 15x है और minus 2x है यह दोनों minus में minus 17x बन जाएंगे और इधर plus 54x है plus 54 minus 17x तो यह remaining 37x यह बाकी बचेंगे और यह plus 1 यह वाली plus 1 constant value जो है plus 1 यह वैसे की वैसे आजाएगी और नीचे x minus 9 और x minus 3 को हो आपस में multiply दोबारा उसी reverse form में ले आएंगे x square minus 12x plus 27 यह इसका answer आजाएगा तो यह था student question number 22 जो जिसको हम प्रेटर के जरीए हमने तज्री के जरीए उनके उनको हल किया और उनको आपस में cutting बगारा के बाद जो आंसर है तो 37x plus 1 over x square plus 12x plus 27 इसका answer आगया आप चलते हैं question number 23 की तरफ तो question number 23 है x square minus 4 x plus 4 over x square minus 4 divided by x over x minus 2 तो सबसे पहले हम x square minus 4 x plus 4 का factor इसके हम जोड़े बनाते हैं x square minus 2 x minus 2 x plus 4 minus 2 x minus 2 x के मतलब है कि अगर हम इसको multiply करें minus 2 minus 2 को यह plus 4 में आ जाएंगे अगर हम इसको add or subtract करें तो यह minus 4 में आ जाएंगे over x square है तो x x का square और minus यह वाली value 2 square यह फार्मूले के मताबक हम इसको लिखेंगे अब यहां पर divided आ तो इसको हम इसकी अलामत change करनी हो तो नीचे वाली value उपर और उपर वाली value नीचे आ जाती है यानि के divided जो है वो multiply में में यह convert हो जाता है तो multiply by x minus 2 over x यह वाली value बिल्कुल opposite चली एक्स मैनस 2 over x आ गया है अब इसको फर्दर हल करते हैं तो x minus 2 x में से x common आ गया x minus 2 x minus 2 और minus 2 x plus 4 में से minus 2 common ले लिया x 2 divided by 4 यह 2 आ गया x minus 2 यह वाली values परापर आ गयी over x plus 2 और x minus 2 यह अब फार्मुले के मताबक हमने इसको लएदा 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 लिग दिया यानिके x square minus 2 square काल था तो इसको x plus 2 और x minus 2 लिख दिया multiply पर x minus 2 over x आप इसको हल करके next step पर हल करके तो यह x minus 2 into x minus 2 over x plus 2 into x minus 2 into x minus 2 into x minus 2 2 over x आप देखें के इसमें x minus 2 x minus 2 यह इनकी इसके साथ cutting होगी बाकी बचा x minus 2 into और यह वाला x minus 2 और नीचे x plus 2 over x plus 2 into यह यहां पर x minus 2 इससे cutting होगी थी यहां पर value आवी 80 1 over x यह वाली x आ गया ठीक है तो अब इसको जीद हल करते हैं x minus 2 into x minus 2 अब इसको हम जब multiply आपस में करते हैं तो x square minus 4 x plus 4 x into x square 2 multiply by 2 यह plus 4 में आ जाएगा तो अगर x minus 2 x minus 2 आपस में multiply करें तो x square minus 4 x plus 4 आ जाएगा और नीचे x plus 2 इसको multiply करेंगे इस x के साथ क्योंकि इसकी value नीचे वाली है x into x x square plus 2 into x 2x 2x यह वाला इसका answer आ जाएगा जो के हमने factor लेने के बाल इसको solve किया अब चलते हैं question number 24 की तरह question number 24 है x square x square minus 36 over x square minus 1 divided by x minus 6 over 1 minus x x तो इसको solve करते हैं सबसे पहले x square minus 36 है तो इसको x को square यह आप जानते के according to formula multiply by divided था हो तो multiply इसकी values दिवार्ट होगी कि 1 minus x over x minus 6 ऊपर वाली value है नीचे और नीचे वाली ऊपर चले जाएगी 1 minus x over x minus 6 तो x plus 6 यह वाला x plus 6 और x minus 6 फार्मले की मताबक एक प्लस और मैनस में आ जाएगा over x plus 1 x minus 1 यह फार्मले की मताबक यह वाली value आ गई होगी multiply by 1 minus x over x minus 6 तो हम आप देखें के इसमें हमें चाहिए हैं यहां पर 1 minus x है यहां पर हमें x minus 1 चाहिए तो हम इस तरफ माइनस जो है इसको वह multiply करेंगे तो यह x minus 1 हमें हासल हो जाएगा यानिके x पहली बाली बाली आ जोगी यह minus x है तो यह plus x में आ जाएगा और यह plus 1 है तो यह minus 1 आ जाएगा क्योंकि अगर इसको माइनस से multiply करें तो यह यही value दोबारा हमारे पास आ जाएगी यानिके one minus x आ जाएगा इसको करने का मकसद यह है कि हमें इस value हमें चाहिए ताके इसके साथ हम इसकी cutting कर सेखें x minus 1 के साथ तो आप देखेंगे x minus 1 x minus 1 x minus 6 x minus 6 यह इनकी आपस में यह cutting हो जाएगी बाकी इदर आप देखें यह बाकी value बचेगी x plus 6 over x plus 1 into यह minus 1 जो हमने लिया था यह वाला वाली लिख लिया में और इदर जो minus 1 है इसको हम इसके साथ multiply करके minus x plus 6 over x plus 1 यह इसका answer आजाएगा इसको minus को इदर वैसे लिखते हैं तो चलते हैं question number 25 की तरफ number 25 है x square minus 5 x over x minus 1 divided by x square minus 25 over x square plus x plus 20 तो सबसे पहले इसमें से कामल लेंगे हम दुनों values में x है x square minus 5 x है तो x को कामल ले लेंगे x x square है यहां पर x बाकी रहेगा और minus value 5 यह एक सेंसल हो जाएगा बाकी 5 बचेगा over x minus 1 अब divided है यहां पर multiply है जाएगा इचे वाली value उपर चलेज़ें कि x square plus x plus 20 over x square minus 25 तो यह value अभी वैसे लिखेंगे x into x minus 5 over x minus 1 x square plus x plus 20 over यह वाली value x square minus 5 यह यह x का square हो गया और यह 25 हो गया 5 का square यह वाली अलामत आ यहां पर minus 5 square अब x into x minus 5 over x minus 1 into x square plus x plus 20 over x plus 5 x minus 5 अब करेंके मिताबक एक दफा जमाँ एक दफा मंद फिर x minus 5 into x plus 5 तो देखें के x plus 5 x minus 5 यह x minus 5 यह इसके साथ इसकी cutting हो जाएगी बाकि यह x बचा है यहां पिर हमारे पास remaining x x will multiply with these values x into x square x x into x square plus x plus 20 वाली value यह x minus y x minus y से इनकी यह cutting हो जाएगे over x minus 1 into x plus 1 यह cutting हो चुकी थी इसलिए यह बाकी remaining यह वाली value बची x plus 1 की तो इसको x को x square plus x plus 20 के साथ multiply करेंगे तो यह बनेगा x into x square x x 3 plus x into x x square plus 20 into x 20 x over x minus 1 और x plus 1 को आपस में multiply कर देंगे तो इसका answer आजाएगा x square plus 4 x और minus 5 अगर हम इनको आपस में multiply करें x minus 1 को x plus 5 के साथ multiply करें तो x square plus 4 x minus 5 इसका answer आजाएगा question number 26 तो question number 26 है 2 x square minus 5 x plus minus 12 over 4 x square plus 4 x minus 3 divided by 2 x square minus 7 x minus 4 over 6 x square plus 5 x minus 4 तो सबसे पहले हम इसके ले लेंगे 12 into 2 24 24 का टेबल लेंगे 24 का टेबल में 8 और 3 को हम select करतेंगे 2 x square minus 8 into 3 8 multiply by 3 24 आजाएगा अगर minus 8 plus 3 को हम solve करें तो यह minus 5 आजाएगा जो के यह value है इसके मताबक minus 12 over इसी तरह 4 x square plus 4 x minus 3 इसके हम factor ले लेंगे इसके तज़िजी लेंगे तो इसके factor में बनेगा 3 into 4 12 के टेबल में कौन कौन से यह आगे यह 6 और 2 का यह values आ गए 4 x square plus 6 x minus 2 x 6 plus का और minus का 2 आ गया क्योंकि plus 6 minus 2 यह plus 4 आ जाएगे अगर हम इसको multiply करें तो यह 12 आ जाएगे 3 into 4 12 में इसी तरह multiply by 6 x square plus 5 यह आप जानते कि यहाँ पर divided था तो यहाँ पर multiply आ गया है 6 x square plus 5 x minus 4 over 2 x square minus 7 x और minus 4 अब इसमें से कामन ले लेंगे 2 x कामन आ गया यहाँ पर एक्स बाकी रह गया एक्स मैनस 2 divided by 8 8 divided by 2 4 प्लस 3 इसमें 3 common आ गया एक्स मैनस 12 divided by 3 4 आ गया एक्स मैनस 4 एक्स मैनस 4 यह ब्राबर आ गी तो ओवर इसमें से कामन आ गया 2 x जो बाकी बच्चा 2 x प्लस 3 और माइनस 1 जे 2 x मैनस 3 में से common कुछ भी नहीं है तो इसमें से हम माइनस 1 को कामन ले लेंगे तो माइनस 1 कामन आ गया तो टू एक्स माइनस इंटू माइनस यह प्लस आ जाएगा प्लस 3 टू एक्स प्लस 3 यह वाली वैलिस हमारे पास जीम आगी इंटू इसका इसका एंटू दे लेंगे 6 x कैसे 8 x एक्स मैनस 3 x मैनस-4 इसके इसका किष्क फॉर इन्टू sick स्ट्विंट्व टेबल के एसका चाहिम 14 के वह फ्ैक्टर बना लें गे तो इसमें 8 और माइनस 3 8 प्लस का और मैनस भासा ठी की यह तिमकि Mir को मैनस-25 4 पास आजएगा और अब्रकर एंड ये सब्स्ट्रेक्ट करेंगे तो हमारे पास प्लस 5 आजएगा तो ओबर नीचे वाली वैल्यू को भी वह फैक्टर बना लेंगे 2x square minus 7x minus 4 2x square minus 8x plus x minus 4 minus 8 plus x अगर इसको हम सॉल्व करें तो यह minus 7x बन जाएगा तो यह वाले फैक्टर हमारे पास आजएगा अब इसको लिखेंगे पहली वाली वैल्यू में x minus 4 x minus 4 2x plus 3 over 2x plus 3 2x plus 3 into 2x minus 1 यह वाली वैल्यू आगे अब इसमें से common आगया 2x 2 6 divided by 2 3 3 x square था इदर x common आगया 1 x बचके x plus 8 divided by 2 4 इदर 3x minus 4 में से कोई common नहीं है तो इसमें से minus 1 को हम ले लेंगे 3x minus into minus यह plus आजएगा plus 4 over 2x square minus 8x इसमें से 2x common आजएगा x minus 8 divided by 2 4 इदर भी x minus 4 में से common है तो plus 1 को हम common ले लेंगे x x minus 4 आजएगा x minus 4 अब आप देखेंगे x minus 4 यह 2x plus 3 है 2x plus 3 2x plus 3 यह इसकी यापस के साथ यापस में यह इनकी cutting हो जाएगी तो बचाया बचेगा x minus 4 x minus 4 over 2x minus 1 यह वाली multiply आप 3x plus 4 यह वाली value आगे और 2x minus 1 यह वाली value होगे 2x minus 1 over x minus 4 x minus 4 2x plus 1 2x plus 1 आप यह देखें किसकी साथ cutting हो रही है तो x minus 4 x minus 4 के साथ इसके साथ की cutting होगे 2x minus 1 2x minus 1 यह इसके साथ इसकी cutting होगे और बाकी यह value बची हमारे पास 3x plus 4 over 2x plus 1 यह value हमारे पास बाकी बची जो के हमारा answer आ गया है ठीक है student आप चलते हैं question number 27 की तरफ तो question number 27 है x into 2x minus 1 square over 2x minus 1 divided by 4x square minus 1 over 4x square plus 4x plus 1 तो सबसे पहले x into 2x minus 1 के हम formula के मताबक हम लिखेंगे 2x minus 1 into 2x minus 1 के minus की यह square तरह इसलिए दोनों twice ली यह minus में आएगा 2x minus 1 2x minus 1 over 2x square minus 1 यह value अभी लिखेंगी वैसे multiply by divided था तो multiply आगए 4x square plus 4x plus 1 यह वाली value अब नीचे value यह वाली के 4x square minus 1 अब x into 2x minus 1 2x minus 1 over 2x square minus 1 इसको value को वैसे लिख दिया तो सबसे पहले हम इस value के हम factor ले ले लेंगे 4x square plus 2x plus 2x यह multiply करेंगे तो 4x बने बन जेगा plus 1 यह वाला गया ओवर 4 to 4x square 2x square square आगया और minus 1 square आगया अब यह वाली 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 अभी बैस रासी लिख रहें x into 2x minus 1 2x 1 minus 1 over 2x square minus 1 into इसमें से 2x common आगया 2x into 2x 2x divided by 2x plus 1 plus 1 common आगया 2x plus 1 into आगया over 2x plus 1 2x square था minus 1 square था 2x plus 1 2x minus 1 according to formula अब इसको लिखेंगे 2x plus 1 into 2x plus 1 double value हमारे पास यह वाली आजाएगी 2x plus 1 और into 2x plus 1 यह वाली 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 वैसे लिखी 2x minus 1 2x minus 1 over 2x square minus 1 into 2x plus 1 यह वाली value 2x plus 1 यह वाली over 2x plus 1 2x minus 1 अब इसको जो cutting जिस वाली जिसके साथ हो रही हों हम देखते हैं एकस वाली value ऐसे आगी 2 2 x minus 1 यह वाली की cutting हो गई इसके साथ बागी एक एक value बची 2x minus 1 की और इदर 2x plus 1 2x plus 1 इसके साथ की cutting हो गई और जी 2x plus 1 यह वाली बागी बच्ची वैल्यू ओवर 2x स्क्राइब माइनस 1 यह वाला अब 2x-1 2x-1 अब इसको हम आपसमें मल्टिप्लाय करेंगे तो यह 4x स्क्राइब माइनस 1 आ जाएगा यह वाला अब बाहर वैल्यू एक्स की है इसलिए इसको इन्टू में लिखेंगे ओवर 2x स्क्राइब माइनस 1 अब 4x स्क्राइब मल्टिप्लाय करेंगा यह एक्स के साथ यह 4x3 यह माइनस यह वाली वैली नीचे वाली स्टी आ जाएगी वैसे तो यह इसका आंसर आ गया 4x3 माइनस एक्स ओवर 2x स्क्राइब माइनस 1 इसका आंसर आ जाएगा तो स्टूड़न यह थे वैश्चन नमबर 21 से वैश्चन नमबर 27 था जो के एक्सरसाइज 1.1 के थे तो इससे नेक्स स्टूडियो में यह एक्सरसाइज का आखरी जो केशन बाकी बचते हैं वह हम सॉल्व करेंगे इंशालों मिद करता हूं को आपको यह कुश्चन समझ आई होगी और इसमें आपको समझने में बहुत मदद मिली होगी तो नेक्स वीडियो तक आपसे इजादत आतों अल्ला